नमस्कार, मेरा नाम है Chef Harpal SIngh Sokhi और मैं बनाने सिखा रहा हूँ आपको रैप्स। वैसे रैप्स तो ज़्यादातर मेक्सिको में बनते हैं और उसी से इंस्पायर होके मैंने ये एक जिफी रेसिपी बनाई है, मतलब फटाफट बनने वाली रेसिपी बनाई है ताकि बच्चों के टिफ़िन के लिए आपको ज़्यादा परेशानी ना हो। बहुत मज़ेदार है। चलिए देखते हैं सबसे पहले क्या करना है। मेरे पास है यहाँ पे ये बढ़िया रोटियाँ, मतलब जैसे मेक्सिको में लोग तौर्तिया कहते हैं, यहाँ पे ये रोटियाँ हैं और इन्हें थोड़ा सा गर्म करना है, इसलिए इनको मैं यहाँ रख लेता हूँ। तौर्तियाज कह लें या चपातीज कह लें, भाई हिंदुस्तानी बना रहा हूँ, ये चपाती से बनाऊँगा। हल्के से गर्म कर लेते हैं। ये जो चपातीस हैं ये अब यहाँ गर्म हो गई हैं। अब है देखिए कितनी हेल्दी। यहाँ पे मेरे पास लेटस है, कुछ कलरफुल कुछ ग्रीन, आपको जैसे मर्जी लेटस मिले आप वो ले लें और इस पे तोड़ के रख लें। बड़ी हेल्दी डिश है, ये याद रखिए। साथ ही साथ यहाँ पे मेरे पास कुछ स्पाइसी टमाटो सॉस है, वो भी लगा लेता हूँ इस पे। ये स्पाइसी टमाटो सॉस और इसके साथ साथ ये लेटस पे बेक बीन्स डाल लेते हैं। यहाँ पे बेक बीन्स आसानी से मिलते हैं मार्केट में, ये बेक बीन्स डाल ले आपने। और थोड़ा सा Chilli फ्लेक्स, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि Chilli कम यूज़ करें। और साथ ही साथ कुछ प्याज है मेरे पास यहाँ पे, तो ये प्याज के इस तरह से राउंडल्स काट लेते हैं, इस तरह से गोल गोल काट लेते हैं और इन्हें अलग करके वो भी इस पे इस तरह से लगा लेते हैं। ये प्याज को लगा लिया आपने इस पे, और फाइनली थोड़ी चीज़, ये चीज़ लगा लिया आपने यहाँ पे, ग्रेटेड चीज़, ढेर सारी चीज़। अब क्या करेंगे आप, अब ये जो रैप है इसे पूरा रैप नहीं करना, इस तरह से ही फोल्ड कर लें और इसे ये जो तवा गरम हो रहा है इस पे रख लेंगे। और तवे में रखते वक्त थोड़ा सा प्रेस कर लें। यही चीज़ मैं इसके साथ भी करूँगा, यहाँ पे दूसरी चपाती के साथ थोड़ा सा प्रेस कर लिया। और इस रैप्स को पकने दें। साथ ही साथ थोड़ा सा तेल डाल लूँगा मैं ताकि दोनों तरफ से बढ़िया क्रिस्प हो जाए।
बहुत ही सिंपल है। कई बार क्या होता है कि हम दूसरी क्यूजीन्स की चीज़ें देखते हैं और सोचते हैं कि अगर ऐसे ही हिंदुस्तानी खाना में ऐसी कुछ तब्दीली आए कि बच्चों को भी पसंद आए और वही डिश बन जाए, तो ये जो चीज़ है MEXICAN WRAPS से इंस्पायर्ड है और बहुत ही बढ़िया है, बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। और जो है ना सबसे बड़ी परेशानी माताओं की मैं देखता हूँ कि सुबह उठते ही बच्चों के लिए टिफ़िन में क्या दें, वही केक का स्लाइस दे देते हैं, कुछ कुछ दे देते हैं। ऐसी चीज़ें दें जो बच्चों को भी पसंद आए और मज़ेदार भी हो। तो इसको दोनों तरफ से पकाना है बढ़िया। ये देखिए बढ़िया दोनों तरफ से पकाएं, क्रिस्प हो जाएगी, चीज़ भी अंदर से मेल्ट। इसे दोनों तरफ से पकाएं और बिल्कुल क्रिस्प जब हो जाए दोनों तरफ, अंदर से चीज़ भी मेल्ट हो जाएगी, ऊपर से क्रिस्प अंदर से चीज़ जो है सॉफ्ट क्रीमी रहेगा। और यही इस रैप का मज़ा है। ये देखिए कितनी बढ़िया क्रिस्प, जब दोनों तरफ से पक जाए तो क्या करेंगे, इसे निकाल के इस तरह से निकाल के ये छोटे-छोटे ट्रायंगल्स में काट लेंगे। और इसे बढ़िया तरीके से सर्व करें। थोड़े से लेटस पत्ते हैं तो वो डाल लें और बस ये देखिए तैयार हो गया रैप। दिखने में भी सुंदर। भाई बची हुई चपाती से बनाएं या फ्रेश चपाती से बनाएं, इसी तरह से बनाएं जैसे मैंने बनाया। रैप्स मैक्सिकन इंस्पायर्ड सिर्फ आपके लिए।